तो भाई आजकल का जो रूटीन है ना थोड़ा सा अलग हुआ हुआ है। आँख मीचते ही सबसे पहले फ्रिज के सामने आ जाते हैं सब्जियां देखने, क्योंकि बच्चों का स्कूल खुल चुका है फिर से एक बार विंटर वेकेशन के बाद कई दिन खुले हो चुके हैं। अब यही रूटीन रहेगा। विंटर में तो खूब सारे मज़े किए हमने भी बच्चों के साथ, और खूब सोए खूब खाए, खूब सोए खूब खाए, और बस यही चलता रहा पूरे ठंडी में। इस बार जनवरी में खूब ठंडी पड़ी थी ना, तो आज मैं बनाऊंगी मेथी की साग, मतलब मेथी आलू की सब्जी, जो कि बच्चों को भी पसंद आता है। तो सबसे पहले मैंने मेथी को धुल करके रख दिया है और मैंने सोचा सबसे पहले अपनी गोलियां खा लेते हैं। काम के साथ साथ अपना भी ध्यान रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, टाइम टू टाइम। सबसे पहले आप अपने किचन में एक घड़ी टांग लें, अगर नहीं है तो आप मेरी बात मानें तो घड़ी क्या होती है ना, हमें टिक टिक करके अपना टाइम बताती रहती है कि भाई मेरा तो मतलब बिना घड़ी के काम नहीं चलता। एक तो एक रूम में उधर घड़ी है जहाँ पे रहते हैं, और किचन में हमारे घड़ी रहती रहती, क्योंकि मुझे जो कुकिंग का टाइम होता है ना, घड़ी देख के मैं अक्सर कुकिंग करती हूँ और घड़ी देखती रहती हूँ कितने बजे मुझे क्या करना है, कितने बजे मुझे क्या खाना है, कितने बजे मुझे पानी लेना है, कितने बजे मुझे लंच करना है और कितना टाइम मुझे लंच करने में लगा या फिर कितना टाइम लगेगा। तो इस तरीके से अपना अपना रूटीन और टाइम बना के चलेंगे तो बहुत अच्छे से मैनेज हो जाएगा। तो सबसे पहले जो रात के बर्तन थे मैंने इनको अच्छे से पोंछ करके लगाया है। पोंछ करके इसलिए लगाया है क्योंकि ठंड का मौसम है, पंखा चलता तो ये सूख जाते हैं और ठंड का मौसम है तो ये सूखते नहीं हैं। तो सबसे पहले मैंने मेथी को निकाल करके धुल करके रख दिया है। अभी मेरे पास टाइम है तो मैंने सोचा फटाफट से एक्सरसाइज कर लेते हैं। एक्सरसाइज वही है जो मैं रोज़ करती हूँ, रोज़ इसलिए आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ क्योंकि बहुत सारे आप लोग कमेंट करेंगे कि सिर्फ बताती हैं दिखाती नहीं, तो इसलिए जो भी है जैसा है मैं एक ही एक्सरसाइज रोज़ डेली करती हूँ। कम से कम जो भी एक्सरसाइज मतलब मैं करूँ आप लोगों के सामने करूँ, आप लोग भी देखें और आ, आ, मतलब थोड़ा सा मोटिवेट होंगे। देखने के बाद हमें ये हौसला मिलता है कि चलो मुझे भी करनी है। तो सबसे पहले वार्म अप से शुरू करते हैं। वार्म अप करते हैं मैं गले की हड्डियों से, और उसके बाद मैं कंधों का वार्म अप करती हूँ, उसके बाद पेट की anti clockwise anti clockwise, उसके बाद मैं पैरों पैरों का वार्म अप करती हूँ, उसके बाद हाथों का वार्म अप करती हूँ, उसके बाद फिर एक्सरसाइज शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले ये वाली एक्सरसाइज आपके पेट के लिए और आपके हैंड के लिए भी और आपके पैरों के लिए भी ये फुल बॉडी एक्सरसाइज है। आप करें, मतलब कि एक्सरसाइज करने से बहुत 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 ज़्यादा मतलब बहुत अच्छा लगता है हमारे शरीर के लिए, हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम जो होता है ना बहुत अच्छा होता है। और पहले के लोग इतना व्यायाम करते नहीं थे क्योंकि देखिए उनको काम ही इतना होता था कि व्यायाम की ज़रूरत नहीं होती है। धान कूटना, चावल पीसना और सॉरी आटा पीसना, सारे काम चक्की से मतलब घर पे ही होते थे। तो पहले के लोगों को इतना ज़्यादा एक्सरसाइज की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि चक्की पीसिंग चक्की पीसिंग में ही बहुत ज़्यादा उनकी एक्सरसाइज हो जाती है। तो आजकल वही सारी एक्सरसाइज हमारी बन चुकी है जो पहले के ज़माने में लोग काम करते थे। जैसे चक्री वाला, चक्की वाला बाबा रामदेव जी बताते हैं, बहुत सारे ऐसे योग होते हैं जो हमें ऐसे काम करते हुए पहले के लोग करते थे, वही सारी एक्सरसाइज है। अब ये वाली एक्सरसाइज ये है कि आपको दौड़ने जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर में भी दौड़ सकते हैं। इससे जो जो आपके मोटे मोटे पैर हैं वो पतले हो जाएंगे, स्लिम हो जाएंगे, सुंदर हो जाएंगे। ये वाली एक्सरसाइज आपकी कमर से लेके पैर तक अच्छी रहेगी, आपकी कमर भी पतली हो जाएगी। और मेरा कमर नहीं था, मेरा कमर इतना बड़ा था, मतलब इतना ज़्यादा फैट था कि क्या ही बताएं।
जो भी एक्सरसाइज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ इसका बहुत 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 ज़्यादा बेनिफिट है। कम से कम आप ट्वेंटी वन डेज या फिर दो हफ्ते करके देखिए, आपको तो मतलब रिजल्ट आपको दिखने लगेगा दो ही हफ्तों में। तो आप पूरा तीस दिन करके देखिए, लगातार स्किप ना कीजिए। अगर आपके पास टाइम है तो आप दोनों टाइम करिए। जैसे आजकल मैं दोनों टाइम एक्सरसाइज करती हूँ। कुछ एक्सरसाइज ऐसी होती हैं जो टाइम की कमी होने के नाते मैं सुबह नहीं कर पाती हूँ, और जो मैं सुबह नहीं कर पाती हूँ वो शाम को मैं कर लेती हूँ, और अगर मैं शाम को नहीं कर पाती हूँ तो सुबह ज़रूर कर लेती हूँ। जैसा टाइम होता है वैसा मैं कर लेती हूँ। और ये वाला मेरे मोटे मोटे जो हाथ थे, बहुत मोटे मेरे हाथ थे, इन हाथों के लिए। और हाँ, एक चीज़ मैं बताना भूल गई, सारी एक्सरसाइज को मैं कम से कम सौ बार करती हूँ। जो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी एक्सरसाइज लगती है उसको मैं सौ बार करती हूँ, और जो मुझे थोड़ा सा कठिन लगती है, जिसको करने में ज़्यादा ऊर्जा लगती है, एनर्जी लगती है, उस एक्सरसाइज को मैं पचास बार करती हूँ। तो आप सारे एक्सरसाइज करें, मतलब सारे में से आप कुछ कर सकती हैं जो आपको पसंद है, जो आसान लगे, और अपना बैलेंस बना के आप एक्सरसाइज करें, क्योंकि हमें एक्सरसाइज करते समय बहुत सारी बैलेंस बनाने की ज़रूरत होती है, नहीं कहीं ना कहीं हम गिर भी सकते हैं। तो इसलिए अपना बैलेंस बना के एक्सरसाइज करें। आपको जो भी एक्सरसाइज अच्छी लगती है वो करें, जो आपको फ़ायदेमंद लगती है वो करें, जो आपके शरीर के लिए सही है वो करें। क्योंकि देखिए बहुत ज़्यादा वजन होता है ना तो पेन बहुत ज़्यादा होता है, एक्सरसाइज करने में बहुत ज़्यादा मतलब पेन होता है। उसके बाद मैं फटाफट से वॉक पे निकल चुकी हूँ, क्योंकि बहुत सारा टाइम था। सिंपल सब्जी बनानी थी, इस, इस सब्जी में मुझे ज़्यादा कुछ करना नहीं था। अब देखिए एक्सरसाइज करने के बाद ना ऐसा लगता है ना किसी ने मुझे थप्पड़ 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 थप्पड़िया दिया हो, मतलब इतनी एनर्जी, बाल बिखरे हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जी खर्च होती है, कैलोरी हमारी कह सकते हैं बहुत ज़्यादा बर्न होती है एक्सरसाइज से, और हम फिट रहते हैं। और मन से भी थोड़ा सा मतलब एक्सरसाइज करने पे ना बड़ा ही मतलब अलग होता है, चेहरे पे अलग रौनक होती है, पूरी फुल बॉडी में हमारे ब्लड सर्कुलेशन हो जाता है, खून का दौरा हो जाता है, तो हम स्वस्थ रहते हैं। भाई हमें तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हमारा मन जो होता है ना, सच कहूँ हमारा हमारे लिए जो अच्छा होता है हमारा मन कभी वो करता ही नहीं है। जैसे हमारे लिए व्यायाम करना अच्छा होता है, हमारे लिए वॉक करना अच्छा होता है, तो हमारा मन ये सब करने को बिल्कुल नहीं कहेगा। हमारे मन को बहुत ज़्यादा खाना अच्छा लगता है, तला भुना, पिज़्ज़ा, बर्गर, ये सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं। और दिन भर रजाई बिस्तर में पड़े पड़े बस उसी में मोबाइल देखते रहो, जो कि ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। लेकिन जो चीज़ें मन को नहीं अच्छा लगता वही हमारा मन करता है। जो चीज़ें हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती हैं वो हमारा मन बिल्कुल भी नहीं करता। लेकिन मन की ना सुने, सिर्फ अपने को स्वस्थ रखने के लिए उठें, जागें और वॉक करें, एक्सरसाइज करें। तो यहाँ पे मैंने मेथी कट कर ली है बातों बातों में, और आलू को मैंने फ्राई होने के लिए कढ़ाई में डाल दिया। आधे से ज़्यादा आलू कुक हो चुका है। उसके बाद मैंने लहसुन मिर्ची डाला है, और लहसुन मिर्ची को आप पहले ना डालें क्योंकि आलू भूनते समय लहसुन मिर्ची जल जाएगा। लहसुन मिर्ची डालने के बाद मैंने मेथी के जो पत्ते को कट करके चॉप किया था, बारीक बारीक चॉप किया था, उनको ऐड कर दिया। इसको थोड़ी देर ढक देंगे, भाप भाप में पक जाएगा। और शायद उसके बाद मैंने सूट ही नहीं किया, शायद और सूट किया था मैंने, क्लिप ऐड नहीं किया। तो उसके बाद बस मेथी को चलाना वलाना है अच्छे से, दो तीन बार नमक ऐड कर देना है। मेथी की सब्ज़ी आपकी बन के तैयार हो जाएगी। और आपके बच्चे मेथी खाते हैं कि नहीं खाते हैं? देखो हमारे घर में सारी सब्जियां बनती हैं, सारी सब्जियां बच्चे खाते हैं, शायद करेला गोरी नहीं खाती है, अब तो करेला भी बच्चे खाने लगे। तो सारी की सारी सब्जियां खाती हैं, बस बच्चों के नखरे हैं कि ये नहीं खाना है, वो नहीं खाना है, कभी कभार करते हैं।
और लेकिन गोलू, हम, पांडे जी सारी की सारी सब्जियां खाते हैं। बच्चे गए स्कूल वो लोग और उनके पापा गए छोड़ने। उसके बाद मैंने सोचा फटाफट से किचन की साफ़ सफाई, बर्तन की साफ़ सफाई कर लेती हूँ। और सबसे पहले मैं ना बर्तन को ही जुटती हूँ। बर्तन क्या होता है ना, एक बार धुल करके इकट्ठा टोकरी में लगा दो ना, आधे से ज़्यादा ऐसा लगता है किचन फैला फैला बर्तन बहुत ज़्यादा बेकार लगता है। तो सबसे पहले मैं बर्तन साफ़ करती हूँ, फिर किचन साफ़ करती हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा अदरक लिया है और यहाँ पे मैंने लिया है नींबू एक। आज मैं रात को फट कटर वाला ड्रिंक जो होता है ना उसको भिगोना भूल गई थी और मुझे याद था कि मुझे सुबह नींबू पानी, सॉरी आंवला पानी पीना है। खाली पेट आंवला बहुत अच्छा होता है, अभी मिल रहा है तो पी लें। अब इस बार ठंडी में मैंने आंवला पानी कभी मतलब नहीं पिया और मैंने सोचा आंवला आया है तो चलो आंवला वाला पानी पी लेते हैं। आंवला और अदरक मैंने पानी में डाल करके रखा है। बहुत ज़्यादा खट था आंवला, ऐसे दांत कोट हो जाए, मतलब खट्टे हो जा रहे थे दांत हमारे। और पहले तो इतना ज़्यादा आंवला आम खाने की आदत थी, इमली खाने की आदत थी, अब आदत छूट चुकी है। और आज देख सकते हैं आप मेरा फेस कितना ज़्यादा पतला लग रहा है ना, कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। मुझे अभी 10 से 12 दिन एक्सरसाइज करते हुए हुआ है। प्लस मैं डाइट का भी ध्यान रख रही हूँ, दोनों टाइम एक्सरसाइज का, वॉक का मैं कुछ स्किप नहीं कर रही हूँ। तो बस अपने लिए दोपहर का लंच बना रही हूँ। मैंने लिया है बाजरे का आटा, बहुत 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 भारी होता है बाजरे का आटा। एक दिन अगर मैं इसकी रोटी खा लूँ ना तो मुझे 2 दिन तक लगातार भूख नहीं लगती, ऐसे पेट भरा भरा लगता है। तो आप एक दिन गैप करके बाजरे की रोटी बनाएँ खाएँ, बहुत भारी होती है और वज़न कम करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। आप एक रोटी खा लो पेट भर जाता है। और मैंने सोचा जब रोटी बना ही रही हूँ तो फटाफट से एक अपने लिए क्विक सी सब्जी बना लेती हूँ जिसमें बहुत ज़्यादा कम टाइम लगेगा। तो यहाँ पे मैंने 2 प्याज ली है और 2-3 हरी मिर्ची ली है और मैंने 2 चुकंदर लिया है। चुकंदर की सब्ज़ी आपने बनाई है, कभी खाई है कि नहीं? चुकंदर जो है ना मुझे कच्चे सलाद में नहीं अच्छा लगता क्योंकि बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, टाइट होता है, चबाने में बहुत ज़्यादा इसको टाइम लगता है, मुँह दुखने लग जाता है। तो मैं इसकी सब्ज़ी बनाती हूँ, बहुत अच्छी लगती है, लेकिन तब जब आपको गर्मा गर्म खाना हो तब बनाएँ। आप इसमें गाजर भी ऐड कर सकती हैं, मटर भी ऐड सक-, ऐड कर सकती हैं, पत्ता गोभी भी ऐड कर सकती हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा एक चम्मच से कम, आधा चम्मच मैंने देसी घी डाला है। उसके बाद जो सारी सब्जियां कट करती हैं मैंने उसमें डाला है राई के दाने और मैंने जीरा, कसूरी मेथी, ये सब का तड़का लगाया है। और बस सारी सब्जियां ऐड कर दी है, हल्का सा नमक ऐड किया, बहुत हल्का सा। और जो मैंने सुबह आंवला का पानी पिया था, मतलब आंवला और अदरक, इसको भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। फेंकने से अच्छा मैं कोई चटनी दाल वगैरह नहीं बना रही थी, मैंने सोचा इसे फेंका जाए, ये बिल्कुल सही नहीं है, तो मैंने इस सब्जी में ऐड कर दिया है। और उसके बाद थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। आ, साथ ही मैंने बनाया था अपने लिए एक गिलास छाछ। थोड़ा सा दही था, दही में पानी बहुत ज़्यादा था, मतलब ऐसे दही जो होती है ना पानी छोड़ती है, तो पानी में पानी बचा था, तो मैं पानी फेंकती नहीं हूँ, तो बस दही था थोड़ा और थोड़ा उसका पानी था, तो मैंने उसी दही और पानी को मिक्सर में डाल के चला लिया, जीरा और नमक डाल के, तो हमारा छाछ तैयार हो चुका है। बस फटाफट से मैं 2 रोटी बनाती हूँ और दोपहर का लंच लगाती हूँ। भूख बड़े ज़ोर की लगी है, आज मैंने शायद नाश्ता भी कुछ नहीं किया आ, क्योंकि मुझे भूख ही नहीं लगी। वो जो आंवला वाला पानी पिया था ना, ऐसे पेट भरा भरा सा लग रहा था। मैंने कहा चलो अच्छी बात है, जितना हम कम खाएंगे उतनी जल्दी हमारा वज़न कम हो जाएगा।
और मैंने लिया है आंवले की चटनी ली है और थोड़ा सा मैंने अचार लिया है नींबू का, थोड़ा सा मिर्ची का अचार और थोड़ा सा जो साग बनाया था मैंने उसको भी लिया। मन मचल रहा था ऐसे जो होता है ना मेथी का साग खाने का। और उसके बाद मैंने जो ढेर सारी सब्जियां बनाई थी, पूरी की पूरी मैंने सारी सब्जियां ले ली है। इतनी अच्छी यमी सब्जी बनी थी, मतलब मीठा भी लग रहा था, तीखा भी लग रहा था। चुकंदर किस किस को पसंद है? चुकंदर का नाम ले लो ना तो बहुत सारे ऐसे मुंह बनाने लगते हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो आप चुकंदर को अपने डाइट में शामिल करें। ऐसे कच्चे नहीं खा सकते ना तो आप उसे सब्जी बना के खाएं या फिर उसका जूस निकाल के पी सकते हैं। बहुत सारे तरीके हैं, या फिर आप उसको उबाल करके या फिर कच्चा कद्दूकस करके आप उसे रोटी में डाल के बना सकती हैं, वो भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, बहुत ही अच्छा होता है। तो बस थोड़े से बर्तन थे जो मैंने खाया पिया था, मैंने सोचा हाथ के हाथ उनको भी धुल देते हैं। और खाना खाए मुझे आधे घंटे हो चुका था, तो मैंने सोचा भाई पानी भी पी लेते हैं, नहीं तो भूल जाएंगे। तो ये हमारा ग्लास अलग से है, तो इसमें आधा लीटर पानी होता है। तो मैं डेढ़ घंटे दो घंटे में मुझे याद रहता है पानी पीना है। और अभी बज चुके हैं शाम के तीन, बच्चों स्कूल से आ चुके हैं, तो लंच कर चुके हैं और मैंने बर्तन वर्तन धुल लिया है। इसी टाइम पे मैंने सोचा भाई चलो इसका भी काम ही निपटा देते हैं। तो यहाँ पे सरसों आया था, बथुआ आया था, तुरंत मैं तोड़ने लगी। तोड़ ताड़ के मैंने सोचा इसको धुल करके उबलने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पे खूब अच्छे से साग को धुलना होता भाई, आ, क्योंकि साग में होती है बहुत सारी मिट्टी। आप लोग कहते हैं शेयर किया करिए इसका सरसों का साग। अब ये जाने वाला है सीज़न, तो मैंने सोचा भाई दो बार तीन बार सरसों का साग, बथुआ का साग, मेथी के पत्ते, पालक के पत्ते, हरी मटर का निमोना, ये सारी चीज़ें खा लिया जाए, मौसम वाली चीज़ें। नहीं तो अब फिर मार्च में चला जाएगा तो फिर कहाँ मिलेगा, फिर साल भर इंतज़ार करना पड़ेगा इस चीज़ के लिए। तो यहाँ पे मैंने सरसों को रख दिया था थोड़ा सा भाप में पकने के लिए, ताकि ये कम हो जाए और मैं और साग इसमें ऐड कर सकूँ ऊपर से। तो मैंने बथुआ को भी इसमें ऐड कर दिया, थोड़ा सा हरी मिर्ची डाला है, थोड़ा सा इसमें लहसुन डालेंगे आप, थोड़ा सा अदरक भी डाल सकती हैं इसमें तो और भी बढ़िया होगा। थोड़ा सा मैंने पानी डाला, इसमें चार पाँच सीटी लगाएंगे और ये साग पक जाने के बाद मैं फटाफट से वाक पे निकल गई। अभी मैंने सोचा चलो भाई वॉक कराते हैं, वरना फिर पतिदेव जी ऑफिस से आ जाएंगे तो फिर मुझे रुकना पड़ेगा चाय वाय बनाने के लिए। फिर मैं निकल चुकी थी। देखिए काफ़ी ज़्यादा शाम हो चुकी है, लाइट जल चुकी है, लेकिन मैंने सोचा अगर मैं काम करती रहूँगी तो काम करती रहूँगी, मुझे तो अपने लिए भी थोड़ा सा टाइम निकालना है। तो आप आप मेरी तरीके से अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकालिए। बहुत सारे लोग कहते हैं कि टाइम नहीं मिलता बाहर जाने के लिए, तो बाहर ना जाएं कोई बात नहीं, आप अपने घर में ऐसी ऐसी एक्सरसाइज बनी है आजकल ना कि आप घर में रह के अपना वज़न कम कर सकती हैं। बस आपको जिस टाइम पे आप बिना मतलब का काम करती हैं, जैसे सोए रहती हैं दिन भर, खाए पड़ी रहती हैं, तो उस वक्त को आप अपनी एक्सरसाइज को दें और हेल्दी डाइट कुछ दिन आप मतलब बाहर की चीज़ें बंद करके अपने घर का बना हुआ कम तेल में खाना खाएँ, या फिर आप अपने लिए अलग से कोई सब्जी, जैसे आप पूरे परिवार के लिए सब्जी बना रही हैं ना, उसमें से थोड़ी सी सब्जी आप अलग कर लें। जब सबको बना लें, खिला लें आराम से, सब लोग ऑफिस स्कूल चले जाएं, तो यही सब्जी आप बहुत ही कम घी या तेल में आप अपने लिए छौंक दें और बन जाएगा। तो यहाँ पे शाम के टाइम दूध गर्म होने के लिए रख दिया था मैंने, एक दूध मैंने दही जमाने के लिए रखा है, एक दूध गर्म होने के लिए रखा है।
बच्चों का मैगी खाने का मन था तो बिटिया इधर मैगी बना रही है गौरी, और मैंने इधर दूध चढ़ा दिया है। और पहले वाला जो मैंने दूध गर्म किया था उसको दही लगाने के लिए मैंने यहाँ पे गर्म किया था और इसी जग में मैंने दही लगाया था तो दही लगी हुई थी, मैंने सोचा चलो इसी जग में दही लगा देते हैं, बहुत ही अच्छे से दही जम जाएगी। सो दही जमाने के बाद रात का डिनर बनाया, सबने डिनर किया, लेकिन वीडियो शूट नहीं किया। और इसके आगे मिलेंगे अब फिर एक नए ब्लॉग में।